इसे ऐसा कहे जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 17 अक्टोबर विश्वास की गोशना मैं गोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असदारन और आलोकिक हूँ मैं गोशना करता हूँ कि मैं अपने कर्म को विश्वास की पीछे रखता हूँ इश्वर ने मेरे दिल में जो कुछ रखा है उसकी ओर बढ़ने के लिए साहिस से कदम उठा कर मैं अपने विश्वास का प्रदशन करता हूँ मेरा विश्वास देखा जा सकता है ईश्वर मेरे विश्वास को देखता है वो अनंत काल के लिए अपने अद्बुद वादो को मेरे लिए पुरा करता है यह मेरी घोशना है दिविय स्वस्ती की स्विकार रोकित मैं मसीहा येश्यू में पुर्ण हूँ और उसके साथ अपनी एकता के द्वारा मैं पुर्न हुआ हुआ हूँ, मुझे भले कामों के लिए बनाया गया है और अच्छे जीवन के लिए पहले से ही तै किया गया है, मेरी शरीर में कुछ भी गलत नहीं है और मेरे पास वह सब कुछ है जो मुझे एक उत्कृष्ट मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं ईश्वर का प्रिया हूँ, मैं ईश्वर और मानवजाती का क्रीपा पातर हूँ, मैं वहीं बोलता हूँ जो मैं देखना चाता हूँ, न की जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने ईश्वर की घर मे अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ मैं अपने प्रभू के दर्बार में ताड की पेड़ की तरह फलता फुलता हूँ मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रम में फल उत्पन करता हूँ मैं प्रभू में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ और बुड़ापे में भी मैं ताजा और फलता फुलता रहूंगा मेरा पता मुर जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वो येशु के नाम में समिर्ध होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येशु के नाम में काम कर रही है मैं मसीहा येशु में हर आदमितिक आशिरवात का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर में रहते है मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है मेरा अंतर्मन सुनता है प्राप्त करता है और मेरी शरीर को निर्देश देती है और मेरा शरीर पालन करता है येश्यू के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशी जीवन मेरी जीवन में हमेशा स्पस्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर व मनोभाव से बात करता हूँ परिपुर्ण न बनो, मसीछा के मनोभाव की तरह और मैं तुम्हे परमेश्वर के वचण से सरेकित होने की आग्या देता हूँ मैं अपने स्ताईयों और नसों से जीवन बोलता हूँ मैं अपने मास पेशियों और स्राही बंदन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ मैं अपने फेफडों और उत्कों से सामन्य वेंटिलेशन और परफिशन अनुपाद बनाये रखने के लिए बात करता हूँ मैं अपने किड्नी, लीवर और अगनशाइयों को पुरनता बोलता हूँ मेरी खुन की हर कोशी कामी जीवन है मेरी हडिया, जोड और काटिलेश, सरेकित, मजबूत और डिड़ है मेरे पूरे उपरे और नीचले अंग उतकुष रूप से कारिय करते है मेरी आखे स्पष्ट रूप से और पुरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी तवच्चा एक नवजा शीशू और इश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी स्वस्थ है मेरे बालों के रूम कज गए है मैं अपने बालों को स्तेर रहने की आग्या देता हूँ और जहां वरिद्दे की अविशक्ता होती है मैं अपने रूम में विकास छोड़ता हूँ मेरे दात, मसूडे, जब्रे की हडिया और तंतरी का और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ मजबुत और परिपुर्न है मेरे सभी हार्मोन और नियूरोकेमिकल ट्रांस्मीटर एक दुसरे के साथ पुर्न सामजाई में है और अपने कारियों को सामन्य रूप से निश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंतर निगले गए सभी खात पदार्तों को पचाने अफशोशित करने और आत्मसात करने में सक्षम है और चाया पची अफशित उत्पाद नीमित रूप से उसरजित होते है मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शितलता, गपशप, आलस, अधिकनीन, सुस्ती और बादियकारी खरीदारी में सभी प्रकार के व्यसनों शराब, निकोटिन, ड्रक्स, दिव्यधा, तुपान, अत्यदिक भोग को कैद करता हूँ और मसीहा की आग्या करीता में लेता हूँ जैसे येशु वैसे ही मैं, ईश्वन ने जो कुछ भी बनाया है वो मेरे लिए जीवन और चंगाई है इसलिए खात, पदार्तो, दूल, जानवरो, आदी, एलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है ईश्वन ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजनन तंत्र प्रयाप मात्रम में और अच्छी गतिशिल्ता वाले शुक्रनाओं का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा प्रजनन तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है जनम तक ब्रून की रक्षा और बोशन कर रहा है मेरी शरीर का हर अंग हर कोशी का पुर्णता में कारिय करता है जिसके लिए इश्वर ने इसे कारिय करने के लिए बनाया है और मैं मेरी शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विक्रिती को येश्यू के नाम पर मना करता हूँ आमेन मेरा संपुर्ण मानव शरीर रचना विज्ञान चया पची और शरीर क्रिया विज्ञान मसिहा येशु में परिपुर्ण है महीमा हालेलुया आमेन पिता इश्वर मुझे प्यार करते हैं मुझे पता है कि मैं जानता हूँ पुत्र ईश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ, आमेन